दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चले बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप हमें कॉमेंट वक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे आज की पालिकर में देखे बिहार पुलिस में सिपाई के पदो पर बंपर भरती तीन महिने के अंदर होगी बहाली जाने पूरा अपडेट जादे के बिहार में पुलिस सिपाई के तैयारी कर रहें बेरोजगार वावो के लिए अच्छी कबर है बिहार पुलिस में सिपाई के पदो पर भीगापन जारी होने के तीन महिने के अंदर होगाली कर दी जाएगærी के जाएगी इसमें करीब आदे पद सिपाई और उसके समकच पोश्ट होंगे वहीं देखे केंद्रे चैन परिसद सिपाई भरती के आईदाच एसके सिंगल ने सनिवार को प्रेस कॉनफरेंस कर इसके जान करी दी है उन्होंने कहा कि पुलिस बिभाग में अलग अलग पदो पर भरती के लिए नोटिपिकेशन निकाले जाएंगे वहीं नोटिपिकेशन जारी होने के तीन मैने की बितर बहाली कर दी जाएगी यानि कि अब ये अरतियों को ज़्यादा इंतिजार नहीं करना पड़ेगा माड़ी कर में देखे स्वास्त बिभाग में एक लाग साथ हचार बहाली डाक्टर नरसो की कुची जिलों में होगी तैनाति मंत्री ताजस्यादव का बड़ा एलान जिया देखे बिहार के सरकारी अस्पतालों में काम करने वाले डाक्टर और नर्सों की गरे जिलों में पोस्टिंग होगी उप मुख मंतरी स्वस्टवास्त मंतरी तेजसी यादव नर्ज के 24 जीलों में फाइल एरिया उन्मलन के लिए सर्वजन दवा सिवन अभियान की सिरुवात करते वे या घोसना की है उप मुख मंतरी ने ग्यान भावन में आवेज़ इतकार करम में खुद विभागया दिकारियों के साथ दवा खाकर अभियान का आगाज किया इस मौके पर विभाग के और से चलाई जारी योजनाओं का जिक्र करती वेनों ने कहा कि सरकार का प्रियास से तभी सारतों को गजब हम टीम के रूप में काम करें सरकार की कोसिसे की चिक्ष से करमियों को कोई परिसानी ना हो इसके लिए डाक्टर वन नर्सों की ग्रेस जिले में तैनाती की जाएगी अस्पतालों का काया कलप होगा पुराने भावनों की स्तान पर नए भावन बनाये जाएंगे और कुछ का जिनों दुआर होगा मरुजों की सुविता के लिए भी भाग एक लाग साथ जार नोकरी देगा बाड़कर में देखे बिहार में दो दिनों बाद गिरेगा तापमान पुरे राज जिम में तेज हवा चलेगी जहाद के बिहार में मौसम का मिजाज बदल रहा है सर्दिक कम हो रही है लेकिन सुबा और साम को इसका खासा असर देखने को मिलता है मौसम बिगान केंदर पाटना के अनुसार प्रदेश में अगले 48 घंटों के बाद पचवा हवा की गति में बिर्दी होगी वहें कुछ जगों पर हवा की गति 20-30 किलोमेटर पर ते घंटा तक रहने की समावना है वहें निउन्तम तापमान सामाने से 2-4 डिगरी गिरेगा वाइदे के इसी बीच पढ़ना समेथ प्रदेश के कई सहरों के अधिक्तमों निउन्तम तापमान में आंसिक विर्दी तरच की गई है वहें प्रदेश के उत्तरी भागों के सिपोल वा पूर्निया में गाने कोरे का प्रभाव बना रहा है वाई देखे पाचवा हवा की प्रभाव के चलते प्रदेश के दच्छिने भागों का मौसम सुस्क बने होने के साथ ये उत्तरी भागों में कोहरे का प्रभाव अभी बना रहेगा अब बार बार नहीं देना होगा बीपेसी पीटी का एकजाम 30 सितमर को होगी कमबाइन परिक्छा जहां देखे बिहार लोक सिवा आयोग की तयारी करने वाले चात्र चात्राओं के लिए आयोग ने बड़ा फैसला लिया है अब चात्र चात्राओं को बीपेसी की पीटी की प को 79 कौमन पीटी परिचा होगी बिहार लोग सिवा आयोग के चेर्मेन अतुल परसाद ने कहा कि यह आप्सन को लेकर अभियरत्यू के मांग रही थी कि उसको हटाया जाए इसके बारे में भी सबी किराय ली जाएगी उसके बाद आयोग इस पर निन लिया जाएगा आने वाल कौंगरिस ने पोचा किबिनेट breastja यह तज़स्वी की है जैकर कि मांटर में नतिय कमारर ने सेनवार को समाधानियातरा में मंतर diamondustar को लेकर बड़ी बात कही है उन्होंने कहा कि इस पर निन्ही उपमुख्यमंत्रे तीजसु हजव एदव को लेना है मुझे इस मामले में ज़्यादा कूछ नहें करना है वहन लोग निन्हे करके बता देंगी इसके बाद हम गुस्न कर देंगे जानकारे के लिए बता दे कि मुख्य मंत्रे नितिस्क मार जवोई में समाधान यात्रा पर थे इस दोरान उनसे मंत्रे मंडल विस्तार को लेकर सवाल किया गया इस पर सियम नितिस्क मार ने इस पश्ट कहा कि मंत्रे मंडल विस्तार को लेकर उपुमो की मंतरे तेजस्वी अदव से पूछ लिजी यहां निन्य उपुमो की मंतरे तेजस्वी अदव को लेना है उनसे पूछ लिए कि क्या कर रहे हैं मंतरे मंडल विस्तार जो होगा उसमें आरजेटिक कॉंग्रिस को निन्ने लेना है कि किस किस को मंतरी बनाना है तरा मंडल के बाद आई टी पार्क के इस वर्च दर्बंगा को मिलने वाला दूसरा उपहार होगा भावन निर्मान एजनसी की सुत्रों की माने तो मार्च तक भावन निर्मान का कायर्य पूरा कर लिया जाएगा इस बाद इस बावन को समंधित विवाग की सुपूर्द कर लगबग 9.28 करोड की लगज से बनने वाली इस हाइटेक आईटी पार्क में लगजरी सविदा होगी विदेशों की डेड़ दर्जन से अधिक कंपनिया इस पार्क में आफिस खोलेगी आपकी जानकारे के लिए बतादे कि यह देश का दूसरा सबसे बड़ा आईटी पार्क बन रहा है हाला कि बिहार में पहले बी एक आईटी पार्क बना था लेकिन लेटेश्ट टेकनोलोजिय की साथ-साथ आईतादोनिक सविदाव से लेसे इसे देश का दूसरा सबसे बड़ा आईटी पार्क कह सकते हैं यहां सबी तरह की सविदाई होगी आईटी से जुड़ इसे पछल की जाज करेंगे सब रजिश्टार जाने क्यों बार बर बैदल रहा है निहां जाहां यहां एक जमिन के रजिश्टी के नियम में आये दिन में संसरजन हो रहे हैं प्रसासन की कोशिसे की जमिन रोजिस्टी में जारी भश्टचार को कम किया जासके अब बताया फैसला जमीन रजटी की किस्मवा सरचना यूगत भवन को चिपा कर सरकारी राजा सुकर नुक्सान पहुँचाने का मामला उजागर होने के बाद लिया है इस तानिय इस तर पर अब एक बत्र जारी कर दिया गया है बाड़ी खरमिदी के बिहार में बढ़ सकती है बिजली के दर बिजली कमपानियों ने बिहार बिदोत बिनामेक आयोग को दिया है प्रस्ताओ जादे के रेलबे सहीद बड़ी कमपनियों को बिहार में ओपन एकसेस यानि खुली बाजार से बिजली की खरीद मांगी पड़ीगी इसके अवज में उनको डेड़ गुना तक अधिक बिजली तरके साथ बड़ी भी क्रोस सबसीडी का बुगतान करना पड़ सकता है बिजली अपुरति कमपनियों ने सौथ बिहार पावर डिस्ट्रिपिसन कमपनी और नौर्थ बिहार पावर डिस्ट्रिपिसन कमपनी ने बिहार राज विदुत बिनामा का आयोग को ओपन एकसेस विलिंग चार्ज और क्रोस सबसीडी के रूम में बड़ोती का प्रस्ताव इस ब्रस्ताव पर बिहार विदुत बेनामक आयोग बिजली कमपनी सहीद सभी समधित पक्चों के साथ सुनवाई के बाद अंतिम निन्ने लेगा बाड़ी कर्मेद के बिहार के यादरियों के लिए खुसकबरी हुली पर बढ़ना से दिली पुनिवा मुंबई के बीच चले मिल पाती है अब यादरियों के इसी बढ़ती बीड को देखते वे रेलवे के और से चार जोड़ी हुली स्पेसल टेन चलाए जाएगी रेलवे ने पाटना अनंत बिहार मुझपरपूर यसवंदपूर बरोनी पुनि तता जैनेगर मुंबई की बीच हुली स्पेसल टेन क परिचलन करने का निनने लिया है बाड़ी खरमेदे के बिहार में अब सिपाई बरती परिच्छा में अब तीन बार होगा चेहरा और बायोमेटिक मिलान बदले नियम जादे के बिहार में सिपाई बरती परिच्छा देने वाले अब यर्थियों का अब तीन बार चेहरे औ पर अंगोलियों का बायोमेटिक मिलान होगा परिचा में पार दरसिता लाने और धांदली लोकने के लिए केंद्रे चैन परस्द ने बदलाव किया है परस्द के अधच सिंगल ने सनिवार को प्रेस वरता में परिचा आवजन में हूने वाले तक्निक बदलाव के जानकारी उन्होंने बताई कि पारेच्छा में नकल कैसे रोकी जाए और पार दसी तक कैसे बढ़ी इसको लेकर उत्तर परदेश भरती बोड की वर्यादिकारियों के साथ बेढ़ की गए थी इसमें एक दूसरे राज की बेतर तकनिकों को अपनाने पर विचार में मर्स हुआ है पारेचर में देखे पटना गया मेमू पेसंजर ट्रेन का बदला गया समय जैदे कि गया से पटना वा पटना से गया जाने वाले रेल यात्रियों के लिखास कबर है पटना गया मेमू ट्रेन के समय में परिवरतन किया गया है इसकी जानकरी लगातार पुझताच का रेले से पुदी जारी है ताके रेल यात्री को रेल सफर करने में परिसानियों को समना न करना पड़े आपके जानकारी के लिए बताते कि 12 फरवरे से गाड़ी संग्या 03337 पटना गया मेमू का गया स्टेशन पर संसोदिद आगमन समाई 9 बज कर 30 मिनट में खुलेगी वहीं गाड़ समाई 1 बज कर 5 मिनट मत कर दिया गया है वहीं साम में खुलने ओले गाड़ी संग्या 03365 पटना गया मेमू का गया स्टेशन पर संसोदिद आगमन समाई 4 बज कर 45 बजे यानि कि साम को किया गया है बाड़े खर में देखे 31 मार्च तक अधार से लिंक करा ले पैन नहीं तो रद होगा यह देखे सभी पैन कार्ड को 31 मार्च तक अधार से लिंक कराना अनिवार है यदि 31 मार्च तक पैन लिंक नहीं हुआ तो यहाँ अवेद और निस्क्री हो जाएगा आएकर विभाग ने अपने सेत्यापेती ट्यूटर एकाउंट पर इस बात की जानकारी सज़ के माने तो आधार कार्ड से पैन कार्ड तभी लिंक होगा जब आधार कार्ड अपडेट रहेगा और दोनों कार्ड पर दी गई जानकर एक समान होगी साथी लोग कौमन सर्विस सेंटर पर जाकर भी बहुत आसानी से या प्रक्रिया पुरी कर सकते हैं बाड़कर में देखे गलत मुल्यांकन करने वाले सिक्षकों पर लगेगा दस जार का जर्माना छेन लिया जाएगा यहादिकार जादिके सेबियसी के दस वी और बार वी परिचा के तर पोस्तिका में गलत मुल्यांकन करने वाले सिक्षकों पर जर्माना लगेगा साथी ज करने वाले सिक्षक पर अधिकताम 10,000 तक जुर्माना लगाया जा सकता है सिब्यसी ने उत्तर पुस्टिकाओं के मुलाकन को लेकर सुचना सभी स्कूल को भेज दी है बोर्ड ने इसकूल को कहा है कि मुलाकन में लापारवाही करने वाले सिक्षक पर करवाई भी की जाएगी साल 2022 की 10 वे और 12 वे की परिचा के मुलाकन में परिचकों ने कई गल्दिया की ति रिजल्ट जारी होने के बाद चात्रों ने उत्तर पुस्टिकाओं की पुन मुलाकन के लिए आविदन किया तक कुछ गल्दिया सामने आई बिहार में 200 से ज़्यादा सिक्षकों ने उत्तर पुस्तिक पर अंग दिने में गड़वड़ी की थी कई सिक्षकों ने अंग कम दिये तो कुछ ने अंग जुरने में गलती की कुछ ने अधुरा मुलाकन किया कैल सिक्षकों ने कौपी पर अंग कुछ और एंट्री में कुछ और अंग लिख दिये अडिकरमेदी के बिहार में साथवे चरन के सिक्षक बहाली जल पचास बिज़ी पदों पर सिधी नियुक्ती प्रसासन को भेजी गई नियामोली जैदे के बिहार में सभी तरह के सिक्षक के नियुक्ती के लिए एक प्रकार की नियामोली बनाई गई है सिख्चा मंत्री प्रोफेसर चंद्र सेकर ने सिख्चकों के नियुक्ति प्रक्रिया से जुड़ी नियामली के विभाग ये प्रस्ताव को हरी जन्री दे दी है प्रस्तावित नियामली के खास बात याओगी कि रिक्त पदों में से 50 फिदी पद 29 से भरे जाएंगे साथ प्रस्तावित नियामली में आरजित आवकास दोगोना कर दिया गिया है वाईदे के सिख्चा मंत्री के अनुमति के बाद अपचारिक मंजूर के लिए प्रस्ताव सामान प्रसासन वित और विदी विभाग को भीज दिया गिया है उमेद जताई जा रही की होले से पहले केबिनेट हर हाल में सिख्चक नियामली हरी जन्री दे दी है जानकारी के मताबिक नियामली में निक्तियों और परमोसन के अलावा सिवा सर्तों पर विस्स रूप से फोकस किया गया है आज के लिए बस इतना ही इसी तरह बिहार के डेली नियूस देखने के लिए आप अमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें